Hello to everyone, this is Sujeet Singh. Welcome to all my lovely audience on my YouTube channel. और इस channel पर हम बात करते हैं biology से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो अभी की जो करंट सीरीज़ है वो है ecology का first chapter organism and population, और ये इस सीरीज़ का 9th part है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो अगर हम बात करते हैं आज के टॉपिक में, तो हमने ये अंडरस्टैंड किया कि जो population ग्रोथ है, population ग्रोथ, ठीक है, तो हमने इस population ग्रोथ में डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स को अंडरस्टैंड किया, जैसे नेटैलिटी क्या होता है, मोर्टेलिटी क्या होता है, इमिग्रेशन क्या होता है और एमिग्रेशन क्या होता है। तो इस population ग्रोथ को अंडरस्टैंड करने के लिए हमने यहाँ पर एक मॉडल के बारे में पढ़ना है जिसको हम बोलते हैं growth model. ठीक है, ये जो growth model है ये बेसिकली टू डिफरेंट टाइप के growth model हैं। एक growth model को हम बोलते हैं expoential growth model. क्या बोलते हैं? Expoential growth model. और दूसरे कैटेगरी को हम बोलते हैं logistic growth model. तो यही दो तरह के आपके मॉडल है जो आप पूरे ecology के कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करने के लिए आप पढ़ोगे। ठीक है, तो अगर हम फर्स्ट growth model के बारे में अंडरस्टैंड करते हैं कि जो पहला growth model है जिसको हम बोल रहे हैं expoential growth model. अब देखो, ये growth model को अंडरस्टैंड करने के लिए एक सिचुएशन को आप अंडरस्टैंड करना कि जब हम बात करते हैं किसी एक ecosystem के बारे में, जब हम बात करते हैं किसी भी एक ecosystem के बारे में, तो यहाँ पर हम अगर अंडरस्टैंड करते हैं कि सपोज आपके पास एक ecosystem है, एक क्या है, एक ecosystem है, और इस ecosystem में अगर आप देखते हो तो कुछ आपके बायोटिक कंपोनेंट है और कुछ एबायोटिक कंपोनेंट है, abiotic कंपोनेंट है, और ये दोनों ही फैक्टर एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, इंटरेक्ट हो रहे हैं, और यहाँ पर ये ecosystem कंटिन्यूसली क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है। ठीक है, अब देखो इस ecosystem में अगर कंडीशंस ये हैं कि यहाँ पर रिसोर्स क्या है, रिसोर्स लाइक जिस पर बायोटिक और एबायोटिक दोनों क्या है, डिपेंडेंट है। मींस रिसोर्स आप बोल सकते हैं या आप बोल सकते हैं न्यूट्रिएंट, वो कैसा हो, अनलिमिटेड हो। मतलब इतना रिसोर्स हो कि कोई भी बायोटिक जो ऑर्गेनिज्म है वो इस न्यूट्रिएंट को आसानी से खा सकते हैं और कंटिन्यूसली अपने आप को ग्रो करेंगे, और ये कैसा है, अनलिमिटेड है। ठीक है, पहली कंडीशन ये है। दूसरी कंडीशन ये है कि यहाँ पर जो लिमिटेशन है वो क्या हो, लिमिटेशन जो है वो क्या हो, मिनिमम हो। तो दो चीज़ें आप समझ के रखना, जब भी आप expoential growth model को अंडरस्टैंड कर रहे हो तो यहाँ पर रिसोर्स क्या है, अनलिमिटेड है, मीन्स बहुत सारा वहाँ पे खाने के लिए मटेरियल्स अवेलेबल है और वहाँ पर किसी भी तरह की लिमिटेशन जो है वो बहुत ही कम है। मीन्स जो ऑर्गेनिज्म जैसा चाहता है उस तरीके से वो उस ecosystem में सर्वाइव कर सकता है। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन? अब यहीं पर बात आती है कि जो expoential growth model है, इस ecosystem में अगर आप बात करते हो तो इस ecosystem में कुछ organisms क्या होंगे, बर्थ ले रहे होंगे, कुछ organisms क्या होंगे, इनका एक स्पेसिफिक रेट से बर्थ रेट होगा जिसे हम बी से रिप्रेजेंट करेंगे। इसी ecosystem में एक स्पेसिफिक टाइम पर कुछ organisms डेथ भी कर रहे होंगे, उस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करेंगे डेथ रेट से, जिसे हम डी से रिप्रेजेंट करेंगे। ये बात समझ में आ रही है? तो अगर आपसे कोई पूछता है कि इस ecosystem में एक यूनिट टाइम पर, इस ecosystem में at a unit time पे इस ecosystem का population कैसा होगा, मींस इस ecosystem में population को अगर डिफाइन करना है एट यूनिट टाइम टी पर, तो इसे हम डिफाइन कर सकते हैं, capital T means at unit time T पर dn by dt equal to Rn। ये क्या है, एक तरह का इक्वेशन है, इसको आप बोलते हो expoential Exponential growth equation. Means n क्या है यहाँ पर, अगर आप बात करते हो कि n क्या है, तो n जो है वो बेसिकली नंबर ऑफ इंडिविजुअल है, नंबर ऑफ इंडिविजुअल। B को हमने अंडरस्टैंड किया कि ये बर्थ रेट है और D को हमने अंडरस्टैंड किया कि ये क्या है, डेथ रेट है, ठीक है। और साथ में यहाँ पर R क्या है, तो R जो है हम रिप्रेजेंट करते हैं बायोटिक पोटेंशियल, ठीक है। अब इसी R को अगर आप NCERT की बुक को अंडरस्टैंड करो तो इसी R को और एक टर्म दिया गया है जिसको आप बोलते हो यहाँ पर कि बेसिकली क्या है कि ये एक तरह का इंट्रिंसिक रेट है of natural increases, of natural increases. इसका मतलब ये है कि कोई एक ऑर्गेनिज्म की अगर आप बात करते हो कि उस ऑर्गेनिज्म का स्मॉल are कितना होगा, मींस वो रेट ऑफ मींस प्रोजनी कितने फॉर्म में क्या कर सकता है, इंक्रीज कर सकता है। This is called your biotic potential. यहाँ बात चीज़ें क्लियर हो रही हैं। तो अगर बच्चों के मन में कंफ्यूजन है कि ये इक्वेशन कहाँ से आया है, तो ये इक्वेशन को अगर आप अंडरस्टैंड करो तो आप नंबर ऑफ इंडिविजुअल की आप बात कर रहे हो, नंबर ऑफ इंडिविजुअल को आप किससे रिप्रेजेंट करते हो, एन से। बर्थ रेट को आप किससे रिप्रेजेंट करते हो, स्मॉल बी से। डेथ रेट को आप किससे रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो स्मॉल डी से, ठीक है। अब देखो, अगर मैं बात करता हूं कि एक यूनिट टाइम पर, at a unit time t पर किसी भी ecosystem का population क्या होगा, तो एट यूनिट टाइम टी की अगर बात करो तो इसे आप रिप्रेजेंट कर सकते हो dn by dt equal to कितना रेट से नए organisms का बर्थ हो रहा है, मीन्स कैप स्मॉल बी, और किस रेट से उस ecosystem में ऑर्गेनिज्म का डेथ हो रहा है into n, number of individual. तो इसी b minus D को आप क्या रिप्रेजेंट करते हो, स्मॉल are, जिसे आप क्या बोल रहे हो, बायोटिक पोटेंशियल। ये बात क्लियर है सभी को? ये बात क्लियर है कि ये capital small b minus small d equal to biotic potential means small r। इसी इक्वेशन को आप रिलेट करते हो dn by dt equal to r into n।
बात क्लियर है? तो अगर आप इस इक्वेशन के ग्राफ को प्लॉट करते हो, मींस ग्राफ आप प्लॉट करते हो ऑफ किसका, expoential growth model का अगर आप ग्राफ प्लॉट करते हो, अभी आपने ये अंडरस्टैंड किया कि इसकी इक्वेशन क्या है, dn by dt equal to Rn। ये बात तो समझ में आ रहा है। तो ये बेसिकली अगर आप ग्राफ प्लॉट करते हो, और ये ग्राफ किसके किसके बीच में होता है, तो एक है आपका एक्स एक्सिस, ये क्या है आपका वाई एक्सिस, और दूसरा क्या है आपका एक्स एक्सिस, ठीक है। दूसरा क्या है आपका एक्स एक्सिस। तो ये आपका एक्स एक्सिस हो गया और ये क्या है आपका वाई एक्सिस। ध्यान देने वाली बात यह है कि जब भी आप एक्सपोनेंशियल या logistic growth model का आप जब ग्राफ बनाते हो तो बेसिकली ये ग्राफ किसके किसके बीच में होता है, तो बेसिकली वाई एक्स एक्सिस पर आप टाइम को रिप्रेजेंट करते हो, मीन्स स्मॉल टी को आप रिप्रेजेंट करते हो, और वाई एक्सिस पर आप बेसिकली किसे रिप्रेजेंट करते हो, तो population डेंसिटी को आप रिप्रेजेंट करते हो, और इसके बीच में ही आप क्या प्लॉट करते हो, ग्राफ प्लॉट करते हो। तो population डेंसिटी यहाँ पर आप एन फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हो, और जब भी आप इस इक्वेशन को अगर आप ग्राफ प्लॉट करते हो y और x axis के बीच में, तो ये ग्राफ हमेशा कैसा होगा, तो जे शेप्ड ग्राफ अपीयर होगा। हमेशा कैसा होगा, जे शेप्ड ग्राफ होगा। तो ये कैसा शेप है, तो जे शेप्ड कर्व आएगा। किस केस में, basically dn by dt equal to Rn के फॉर्म में। ये बात सभी को क्लियर है। अब देखो, अगर आप इसी इक्वेशन को डेराइव करते हो तो बेसिकली आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हो N t equal to N naught into e की पावर RT। अगर आप dn by dt को इंटीग्रल फॉर्म में डिफ्रेंशिएट कर देते हो, डेराइव करते हो, तो ये क्या है, इसका इंटीग्रल फॉर्म है। क्या है, Integral form of exponential growth model. ये बात सभी को क्लियर है। तो बेसिकली आप expoential growth model का इसका दूसरा नाम और क्या है, इसका दूसरा नाम है जियोमेट्रिक growth model. इसका दूसरा नाम क्या है, जियोमेट्रिक growth model. इस मॉडल में बेसिकली होता क्या है कि जो ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि उस ऑर्गेनिज्म के पास रिसोर्स क्या है, अनलिमिटेड है। रिसोर्स कैसा है, अनलिमिटेड है और किसी भी तरह की वहाँ पर लिमिटेशंस नहीं है, ठीक है। तो जब भी यहाँ पर ऑर्गेनिज्म का ग्रोथ होगा वो हमेशा, सपोज कोई एक ऑर्गेनिज्म है तो वो आगे चल के दो ऑर्गेनिज्म बनाएगा, दो से क्या बना लेगा, चार बना लेगा, चार से क्या बना लेगा, आठ बना लेगा, आठ से 16। तो जब इस तरह के ग्रोथ पैटर्न को देखा जाता है तो इसी को आप बोलते हो expoential growth model, या इसी का दूसरा नाम है जियोमेट्रिक growth model. ये बात सभी को क्लियर है। तो बेसिकली expoential growth model में आप अंडरस्टैंड करते हो कि किसी भी ecosystem के अगर population को आपको डिफाइन करना है कि उसका स्टेटस क्या है, तो एट यूनिट टाइम टी पर dN by dt equal to R N. R क्या है, आपका बायोटिक पोटेंशियल है, एन क्या है, बेसिकली आपका नंबर ऑफ इंडिविजुअल है। और expoential growth model का कर्व कैसा होता है, तो कर्व होता है बेसिकली आपका जे शेप्ड कर्व होता है। ये बात क्लियर है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट इससे रिलेटेड हमने डिस्कस कर लिया है। अब देखो यहाँ पर हमने बात किया था कि एक तो है आपका क्या, expoential growth model, इसी का दूसरा नाम क्या है, तो जियोमेट्रिक growth model, ठीक। दूसरा जो growth model है उसको आप बोलते हो logistic growth model. तो expoential growth model में हमने ये कंडीशन देखा कि यहाँ पर रिसोर्स क्या है, अनलिमिटेड है। उसी तरीके से अगर आप बात करते हो सेकंड कैटेगरी की, तो सेकंड कैटेगरी क्या है, तो बेसिकली logistic growth model की अगर आप बात करते हो तो बेसिकली इस मॉडल में जो है आप ये अंडरस्टैंड करो कि इस मॉडल के अंदर, इस मॉडल में अगर आप बात करते हो तो सपोज कोई एक ecosystem है और इस ecosystem के अंदर जो रिसोर्स है वो क्या है, लिमिटेड है। वो क्या है, रिसोर्स जो है वो कैसा है, लिमिटेड है, मीन्स उसका नंबर ख़त्म हो सकता है, ठीक है। साथ में साथ यहाँ पे जो लिमिटेशन है वो क्या है, लिमिटेशन जो है वो कैसा है, मैक्सिमम है। ये बात समझ में आ रहा है। तो दो चीज़ें आप अंडरस्टैंड करना कि यहाँ पर logistic growth model में बेसिकली रिसोर्स क्या है, रिसोर्स क्या है, लिमिटेड है। और साथ में साथ यहाँ पर अगर आप लिमिटेशन की बात करते हो तो लिमिटेशन क्या है आपका, बहुत सारी यहाँ पर लिमिटेशंस हैं। तो इस केस में बेसिकली अगर आप बात करते हो तो यहाँ पर जैसे organisms, सपोज इस ecosystem में जो organisms रह रहे हैं, जो लिविंग organisms रह रहे हैं, वो आपस में क्या करेंगे, कंपटीशन करेंगे। आपस में क्या करेंगे, कंपटीशन करेंगे। और कंपटीशन किस चीज़ के लिए करेंगे, कंपटीशन फॉर रिसोर्स, या आप बोल सकते हो किस चीज़ के लिए, तो न्यूट्रिएंट के लिए क्या करेंगे, आपस में कॉम्पिटिट करेंगे। और बेसिकली ये कंपटीशन में जो organisms सर्वाइव कर पाएंगे वही लिविंग organisms को आप क्या बोलोगे, वही लिविंग organisms को आप क्या बोलोगे कि वो सर्वाइवल ऑफ the fittest. जो organisms इस कंपटीशन में सर्वाइव करेंगे वही organisms क्या होंगे, फिटेस्ट ऑर्गेनिज्म हैं। जो सर्वाइव कर रहे हैं वही आगे चल के क्या करेंगे, रिप्रोड्यूस करेंगे, मीन्स अपने नंबर को क्या करेंगे, रिप्रोडक्शन के थ्रू बढ़ाएंगे। बात क्लियर है? तो देखो यहाँ पर logistic growth model में बेसिकली रिसोर्स क्या है, लिमिटेड है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, आपस में कंपटीशन हो रहा है। लिविंग ऑर्गेनिज्म में बेसिकली क्या हो रहा है, कंपटीशन हो रहा है, और साथ में साथ लिमिटेशंस बहुत सारी हैं यहाँ पर। तो इस केस में अगर आप बात करते हो तो जो मैथमेटिकल फॉर्मूला है, मैथमेटिकल जो इक्वेशन है किसकी, logistic growth model में बेसिकली ये इक्वेशन आप बोलते हो एट यूनिट टाइम टी पे अगर आप बात करो तो ये इक्वेशन है dn by dt equal to Rn k minus n by k। अब देखो आपने अंडरस्टैंड किया कि ये बेसिकली क्या है, बायोटिक पोटेंशियल है, ये क्या है, नंबर ऑफ इंडिविजुअल है। बट यहाँ पर एक नया टर्म आया जिसको आप बोल रहे हो के। के क्या है, K is a carrying कैरिंग कैपेसिटी, ठीक है। और हमेशा हमेशा आप देखना कि जब भी आप इस इक्वेशन को ग्राफ में प्लॉट करते हो तो इसका ग्राफ कैसा आएगा, इसका जब भी ग्राफ प्लॉट करते हो तो बेसिकली इसका ग्राफ कैसा आएगा, तो सिग्मोइडल ग्राफ अपीयर होगा, ठीक है। अब ये सिग्मोइडल ग्राफ होता कैसे है, तो इस ग्राफ को समझने के लिए कैरिंग कैपेसिटी आपको मैं अभी डिफाइन कर देता हूँ कि बेसिकली देखो, जब भी आप ग्राफ को प्लॉट करते हो तो यहाँ पर आप ये अंडरस्टैंड करते हो कि जो आपका एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस के बीच में जो ग्राफ बन रहा है, तो बेसिकली यहाँ क्या हो रहा है कि ये क्या है आपका एक्स एक्सेस है, ये क्या है आपका वाई एक्सेस है। तो एक्स एक्सेस में हमने देखा कि यहाँ पर आप किसको रिप्रेजेंट करते हो, टाइम को रिप्रेजेंट करते हो, और वाई एक्सेस में आप किसको रिप्रेजेंट करते हो, population डेंसिटी, जिसको आप रिप्रेजेंट करते हो कैपिटल एन के फॉर्म में। बात क्लियर है। अब देखो यहाँ पर जब आप ग्राफ बनाते हो, जब आप ग्राफ प्लॉट करते हो इस इक्वेशन को dn by dt equal to Rn k minus n by k को, इसी इक्वेशन को तो आप ग्राफ में प्लॉट कर रहे हो। तो ये इक्वेशन एक यहाँ पर जो ये क्या है आपकी, एक हमने हाइपोथेटिकल लाइन ड्रॉ कर दिया है, इस चीज़ को अभी हम डिफाइन करते हैं। तो ये लाइन क्या है, बेसिकली आपका कैरिंग कैपेसिटी है, ठीक है। अब बेसिकली अगर आप इसके ग्राफ को अंडरस्टैंड करो तो ग्राफ जो है वो बेसिकली सिग्मोइडल शेप में है। कैसा है, सिग्मोइडल शेप में है। तो ये जो ग्राफ है, इस ग्राफ में अगर आप बात करते हो तो ये population जो है एक टाइम पर आके क्या हो जाएगा, स्टेबलाइज हो जाएगा, स्टेबलाइज हो जाएगा ड्यू टू, और स्टेबलाइज क्यों हो रहा है, due to lack of resources की वजह से उस population का जो नंबर है वो एक टाइम पर अटेन करने के बाद क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, ठीक है। और ये स्टेबलाइज कहाँ होगा, आपके कैरिंग कैपेसिटी, इसीलिए इसको आप क्या बोलते हो, कैरिंग कैपेसिटी। मींस इस ecosystem का ये मैक्सिमम कैरिंग कैपेसिटी इतना है, इससे ज़्यादा कोई भी population ग्रो नहीं कर पाएगी। तो ये ग्राफ कैसा है, तो ये ग्राफ है सिग्मोइडल शेप का क्या है, ग्राफ है। ये बात क्लियर है सभी को, ये चीज़ क्लियर है कि बेसिकली यहाँ पर जब भी आप growth model को अंडरस्टैंड करते हो तो growth model बेसिकली दो तरह के हैं, एक है आपका expoential growth model और दूसरा है logistic growth model. इसमें जो ग्राफ आता है बेसिकली जे शेप्ड है, ठीक है, और यहाँ पर जो इक्वेशन है dn by dt equal to Rn, ठीक है, ये इक्वेशन है। और यहाँ पर जो ग्राफ है वो बेसिकली कैसा है, तो सिग्मोइडल ग्राफ अपीयर हो रहा है। और इसकी अगर आप इक्वेशन की बात करते हो तो इक्वेशन क्या है, dn by dt equal to Rn k minus n by k। K क्या है, कैरिंग कैपेसिटी है। बात क्लियर है। तो बेसिकली यही दो डिफरेंट growth model हैं और इस growth model को आप अंडरस्टैंड करते हो कि किसी भी ecosystem का population जो है उसके स्टेटस को आइडेंटिफाई करते हो कि उसके अंदर का जो population ग्रो कर रहा है एक स्पेसिफिक टाइम पर उसका population क्या होगा। तो इन इक्वेशन की हेल्प से आप डिफाइन कर सकते हो। Thank you बच्चों, और अपनी नोट्स को ज़रूर प्रिपेयर करो। Thank you.